नमस कर दोस्तों सरजी क्लासिस में आपका स्वागत है तो आज से हम लोग इंपोर्टेंट जिगे क्वेशन सीरीज करेंगे जो कि आपका ये एनलसी गेट एक्जाम के लिए काफ़ी हिलफुल रहेगा और इसका एक्जामनेशन अभी आपके होने वाले हैं तो इसके लिए ज करते चलना और देखिए जो भी इंपोर्टेंट जो टॉपिक्स होते हैं आपके जिके के तो वह हमने इसका एक स्टेडिजी वाला वीडियो बनाया था तो उसमें आप लोग देख लेना उसको और हम कोसिस करेंगे कि क्वेस्टिंस के थुरू ही जो है सारे कॉंसेप्ट को कोभर करने का जितने फी सब्जक्स हमने आपको बताया थे तो आप लोग अपने तरीके से स्टेडि करते रहिए हम यहाँ पर कोसिस करेंगे कि सा मैक्सिम पॉर्शन आपका कोभर करने का और यह सिरी जो है आपका थे एकजाम तक यह चलेगा डेली एक सेट हम आपके पास लाते रहेंगे जनरल अवेर्नेस का जिके का जितने फी इपॉर्टेंट कोश्चन होंगे तो जिससे कि आपका जो है अच्छे से तैयारी हो जाए तो चलिए स्टार्ट करते हैं लोग आज का सेशन तो देखिए आज के पहले सेट का पहला कोश्चन आपका है कि हूस रिट इंटरनेशनल बुकर प्राइस दिया गया हुआ है तो यह काफी इंपोर्टेंट आपका है तो इनसे यह कुछन आपको पूछे जा सकते हैं तो यह आप लोग याद रखना तो इनसे दो तरीके से कुछन आपको पूछे जाएंगे एक तो रहेगा आपका कि जैसे स्कतिर होता है यानिकि जो परीघ्यаются मे से स्पागा है तो यह लोग 2 जहां है तो जैसे अब दिखते होंगा कि जिसमें flooded रहते हैं water यानि कि जो rice जिसमें standing water रहती है तो उसमें से large quantity of methane जो है वो produce होती है emit होती है इनसे तो यह आप जानते हैं कि जो methane आपका है तो यह important greenhouse gas important यह मतलब यह greenhouse gas आपका है जो कि earth के temperature को increase करता है क्योंकि यह जो है इसकी property होती है कि यह जो higher radiation होते है तो उनको यह trap करती है और इसके बाद जब यह reflect करता है earth सर्फिस पे तो इससे जो earth का temperature है तो उसमें increment होती है तो जितने भी greenhouse gases आपका है जो एक्जाम में पूछे आता हैं आपसे तो आप लोग उनको याद रखना हमने इसको जो है environment वाले जो class हमने करा था अपको उसमें हमने इसको अच्छे से बताया वह था जैसे कि आपके carbon dioxide आपका हो गया methane हो गया इसके लावे water vapor हो गया इसके लावे N2 आपका हो गया तो यह सारे जो है जो है इनको बोला जाता है greenhouse gas बोला जाता है जिसमें कि आपका CO2 एक important component आपका होता है greenhouse gas का है तो जिनसे कि global temperature जो phenomenon आपके होती है तो वो arise होती है तो earth temperature का जैसे increase करने में methane का भी एक important role होती है फिर अगला question देखिए कि in energy pyramids the energy is dash when moved up on the pyramids तो यह देखिए question आपका है यह दिया हुआ pyramid से related आपका है कि यह भी environment का ही आपका यह part है तो जो energy की जो pyramid होती है तो उसमें energy का जो label होता है जब हम लोग उपर move करते हैं तो इसमें जो है energy जो label होती है तो वो decrease करते जाती है तो इसका देखिए right answer तो option B आपका हो जाएगा efficiency between the जो biomass आपका है और साथ में जो productivity होती है energy का एक different topic levels पे आप जानते हैं कि आपने study किया होगा जो food chain या फिर food wave आपने देखा था उसमें तो उसमें energy के जैसे follow होती है पहले producers होते हैं उसके बाद फिर जो होता है consumers होते हैं उसके secondary consumer, tertiary consumer और फिर decomposers होते हैं तो इस तरीके से जो energy की flow होती है एक level से दूसरी level में तो वहाँ पे जो है उसकी जो energy के जो percentage जो होती है तो वो decrease करते जाती है तो यह जो अगर आप लोग pyramid में देखिएगा तो इन सभी का जो है अलग-अलग phenomena arise होती है तो इसमें जो है pyramid आपका इसमें हम लोग so करते हैं कि जैसे कोई भी organism है यानि कि जो organisms रहते हैं इसमें तो उनकी संख्या कितनी है या फिर जो और भी biomass रहते हैं तो उनकी संख्या कैसी है या फिर इसके अलावे energy है आपका तो energy का फ्रूज़ जोते हैं तो इस तरीके से अगर इसमें question पूछाएदा है pyramid of number का pyramid of biomass का और एक आपका pyramid of energy की रहती है तो number की बात करते हैं तो इसमें वो सारे organism सबके होते हैं number of individuals होते हैं जो की एक successive traffic level पे रहती है इनकी संख्या कितनी है तो यह जो है आपका यह upright भी हो सकता है और वहीं पे जो second आपका pyramid of biomass का आपका है तो pyramid of biomass जो रहता है तो successive traffic level पे जो biomass की जो quantity है इनकी तो वो कितनी है वो depend करता है आपका इन पे तो यह भी आपका अपरेंट यह इंवेटेट दोनों हो सकता है और वहीं देखिए जो pyramid of energy जो आपका रहता है तो यह सो करता है कि rate of energy flow यानि कि energy flow और productivity कितनी होती है successive traffic level पे तो यह उससे हम लोग दिखाते हैं तो इसको हम लोग always upright position में हम लोग दिखाते हैं तो यह तो आपका जैसे हो गया pyramid के level पे बेसाब से कैसे हम लोग इसको रखते हैं बट यहाँ पे जो question आपका पुछाता है वो ecosystem से related रहती है कि अगर माल लिजे various ecosystem आपका रहेगा जिसमें कि माल लिजे कोई अगर grassland ecosystem है और कुछ आपका रहेगे जैसे pond ecosystem है तो उसकेस में जो pyramid रहेगा आपका different चीजों के लिए जैसे number के हम बात करते हैं यहाँ पे तो number आप जो इतने भी और्गनिजम्स होता है grassland ecosystem में तो इसमें आप दिखिएगा कि जो pyramid रहता है इनका grassland ecosystem के अपराइट आपका रहेगा क्योंकि जो grassland ecosystem आपका रहेगा तो इसकेस में जैसे ही ऊपर का level यानिके increase होता है हर एक traffic level पे इनमें decrement होते जाती है और वहीं पे हम बात करते हैं pond ecosystem में तो इसमें भी जो number रहती है जो भी और्गनिजम्स रहते हैं हर एक level पे तो इनका भी decrement होता है यानिकि आपका अपराइट पोजिशन पर रहता है अब आपके अपराइट पोजिशन पर रहता है अगर इस तरीके से पॉजिशन परेमिट का अपका होगा है अपराइट पोजिशन का लेकिन जो energy की जो लेवल होती है जैसे ही आप मदल की ट्रॉपिक लेवल से उपर इंक्रीज करते आती है टॉप लेवल पर आप मूब किजेगा उपर में तो आप देख रहे हैं कि जो energy की जो percentage होती है तो वो decrease करते आती है सबसे अदर energy रहती है तो वो primary producers होता है तो उनके पास जो energy रहती है डारेक्टन के पास संसे अप्टेंड होती है और इनके पास 100% energy stored रहती है लेकिन यही अगर जो आपका है primary producers से अगर माली जो कोई primary consumers होता है यहापे उनसे energy transfer होती है क्योंकि हम लोग dependent होता है consumers को पर में त decrement आपका होगा और फिर जो last में जाएगा तिया और decrement होते जाती है तो इस तरीके से energy का जो flow आपका रहता है यहापे यदि हम upright में move करते हैं हम लोग उपर की तरफ move करते हैं तो इसमें decrement होते जाती है जैसे कि question में आपसे पूछा गया था तो I hope कि आप आप लोग जो है योजना तो कुन सा five year plan था कि जिसे हम लोग घरजिल योजना भी बोलते हैं लोग तो यह दिखिए वहाता third five year plan में तो जो third five year option भी आपका correct हो जाएगा इसमें तो जो third five year plan था तो यह इसका duration था आपका 1961 से लेके 1966 के बीच में जो की जो हाला नहरुजी के leadership में की यह जो है five plan organize की गए थी तो इसमें देखिए जो प्लान था यह जैसे तयार किया गया था यह deputy chairman थे planning commission के डॉक्टर जियार गडजिल तो इनके द्वारा जी तयार के मतलब की प्लान तयार की गए थी इसलिए इसको बलाता है गडजिल योजना तो यहां पर देखिए जितने भी five year plans थे जो की implement किये गए थे और जब से इनके शुरुवात होती और जब से इनका आखरी था तो इन में से आपके major इसमें से जो थीम होते हैं वो अपसे पूछे आते हैं कि basically जो जो भी five year plans होते हैं तो उसके एक theme होता है वो क्या रखी गई थी तो starting में जब planning commission जब इसकी formation की गई तो जो की पहलाब का था 1951 से लेके 1956 तक तो इसमें majorly जो theme रखा गया था तो वो agriculture development को रखी गई थी तो ये आपसे question पूछा जाता है तो ये आप लोग जहां याद रखना और वहीं पर दिखे जो second जो five year plan था तो 1956 से लेके 1961 के बीज में थी तो year भी आपसे पूछा जाता ह तो इसमें भी और basic industry फोकस किया गया था और साथ में self-sufficiency in food grains फोकस की गई थी और वहीं पर दिखिए फिर बीच में जो है कुछ region के चलते हैं यहां पर फिर एक दूसरे plan आती है यहां पर plan holiday आता आपका जो की एक annual plan होता है तो यहां पर कुछ समय के लिए जो five year plan थी तो उसको terminate करी दिखाई थी फिर उसके बाद 1966 से लेकर 1969 के बीच में तो जो था आपका प्लान holiday यानि कि annual plan प्लान की फिर नेक्स देखिए जो five year plan था तो इसकी duration थी 1974 से लेके 1979 था तो इसमें जो मेजर जो फोकस किया गया था तो वो था आपका गरीबी हटाओ पर यानि कि इस आपका काफी important है और यह duration भी आपसे पूछा आता है यह फिर उसके बाद दिखिए यहां पर फिर से बुनाय प्लान implement के रोलिंग प्लान के जगह पे तो यहां पर रोलिंग प्लान किया गया था जंता पार्टी के दौरा यहां पर कुछ समय के लिए जो जो five year plan थे तो वो 1980 से लेके 1985 के बीच में तो इसमें भी जो है poverty elevation एक major issue था इसमें major theme था और साथ में employment generation का यह दो चीज़ थे major focus किये गया थे फिर प्लान के दौरान फिर आगला देखिए जो seven five year plan था तो इसका जो time period था 1985 से लेके 1990 के बीच में तो इसमें भी जो focus किया गया था आपका तो वह duration था इसके वह कितिना था आपका majorly जो फॉस्ट सेकेंट थर्ट जो रहते हैं और फिफ्ट फाइवेर प्लान अपका थे इसमें गरीबी हटा होता था और तो आपसे पूछे आता और लास्ट में जो आखरी के जो प्लान यह प्लान थे आपके तो वह चीज आप से आप लो बीच में तो इसमें human research development पर focus किये गया थे फिर इसके बाद देखिए series आपका फाइब पांच पास साल आप आड़ कर आड़ करते जाहिए तो आपका एक sequence में बन जाएगा 97 से लेके 2002 तक उसके बाद 2002 से 2007 पर 2007 से लेके 2012 और 12 से 17 तक यह आपका एक series में बन जाएगा और आखरी का जो प्लान आपका था जो कि 12-5-year प्लान था तो यह 2012 से लेके 2017 की बीच में आपका था तो इसमें जो focus किये गया थे तो आपका faster more inclusive and sustainable growth थी हलांकि जो है बीच में ही इसको terminate कर देगा था और इसका जहाँ पर नितियाव के formation की गई थी फिर एगला question देखिए कि who was the viceroy of India at the time of the Jaliyah Alabaug massacre तो देखिए जो Jaliyah Alabaug का जो हत्यकांड हुआ था तो उस समय इंडिया के जो viceroy थे वो कौन थे तो राइट एंसर जो है option C आपका हो जाएगा इसका तो इनहीं के कारेकाल में जो है जो है जो जालियो लबाग मसाइकर जो हुआ था तो इसमें जो है बहुत सारे लोगों की उनके कारेकाल का जोरान कौन-कौन से मेजर इवेंट्स हुए थे तो वह चीज आप से पूछे आता है question और साथ में जितने भी important जो इवेंट्स हुए थे तो उनका year आप से पूछा था डेट तो नहीं आप पूछा लेकिन year आप से ज़रूर पूछे आता है जैसे जैसे ज जिके में नोट्स करके आपको हम बना के देदें फिर next question दिखिए कि who introduced the subsidiary alliance तो subsidiary alliance कि किसने introduce किया हुआ था तो दिखिए यह जो है Lord Willisley के द्वारा किया गया था तो option B जो है आपका correct answer हो जाएगा इसका तो जो डॉक्टर ने आप subsidiary alliance जाया था यह introduced किया था Lord Willisley के द्वा जैसे कोई भी इस्टेट्स होंगे तो उनमें जो है इनकोई भी हस्तचेप यह नहीं करेंगे लेकिन इसके बाद ही जो है इन्होंने यह policy introduced किया था subsidiary alliance का ताकि वह जो है उनके साथ alliance फर्म कर सके और अपना और भी स्तिती मजबूत कर सके फिर अगला question देखिए कि who translated भाग भागवद किता को English में किसने translate किया था तो दिखिए यह किया गया था Charles Wilkins के द्वारत option B जो आपका यह correct answer आपका हो जाएगा तो दिखिए इन्होंने 1784 में इन्होंने direct translation किया हुआ था Sanskrit से English में जो कि भागवद किता था यह Sanskrit में लिखे गए थी तो उसको जो English में इन्होंन ने convert किया हुआ था और इनको देखिए जो जितने भी यह पंड़े थे इसमें जो group थे इनके तो उनको जहें एक रुपए के daily basis पे मतलब को देते थे उनका job पर रखे हुए थे और उनको check करने के लिए दिया हुआ था कि जो translate कर रहे थे तो वो सही है कि नहीं है फिर अगल कि देखिए question आपसे पूछा आता है exams में कि जितने भी sports player है खासकर Indians के हम बात करते हैं तो और वो किस गेम से वो associated है कि इस sports associated है तो यह आपसे question बराबर पूछा आते हैं तो आप लोग जो है उसको याद कर लेना हलंकि हम आपको भी इसका एक updated video provide कर देंगे सारा जितने भी important static जिगे के जो portion आपके हैं तो देखिए अजय जयराम जो आपके है तो यह जो है यह खेलते हैं Mumbai Rockets से यह जो प्रिमेर बैडमेंटन लिग जो होती है ति उसमें यह खेलते हैं तो अगला देखिए कि vitamin K related to vitamin K जो है किस से related आपका है तो इसमें देखिए option जो आपका दिया ह आपका और यह जो fat soluble vitamin का आपका है तो देखिए जो vitamin जो होते हैं तो यह हमें कोई energy provide नहीं करते हैं लेकिन फिर भी हमारे जो body growth के लिए essential होते हैं तो vitamin जो होते हैं तो यह जैसे इनके और भी types होते हैं जैसे A, B, C, D आपका हो गया, E हो गया और K vitamin आपका होता है तो इन मे A, D, E, R, K तो इसको simply आप ADACC से आप लोग याद कर सकते हैं और इसमें से भी जो vitamin D और K जो है तो यह हमारे human body के अंदर में synthesize हो सकते हैं और यहां पर देखिए जो vitamin C आपका है तो यह collagen formation में यह मदद करती है और साथ में अधी vitamin C के हम बात करते हैं तो यह सबसे highest आपका पायाता है आमला में इसके अलावे oranges में जो है आपका इनमें जो है vitamin C आपको मिलेंगा अधिक तरमातर में लेकिन जो है milk में यह नहीं पाया जाते हैं तो यह आप लोग याद रखना और जो water रसुल-bitamin आपके रहते हैं जब हम लोग sunlight के में आज exposure होता है तो उनके द्वारा जो भी है deterioration आपके कर जाते हैं फिर next question दिखिए the asteroids revolves around the sun in between तो जो asteroids जो होते हैं तो यह sun के around revolve करते रहते हैं तो यह जो है किसके between में like करते हैं तो इसका देखे right answer आपका हो जाएगा that is Mars and Jupiter तो option A जो है आपका यह correct answer हो जाएगा तो दिखिए जो asteroids जो होते हैं यह तो यह minor planets भी उनको बला आता है तो यह जो एक rocky structure होते हैं यह तो यह दिखिए जब solar system का formation होई थी about 4.5 billion years ago तो उसी समय से अभी तक यह बने हुए है और यह figure में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं अच्छे से जो asteroid आपका है तो यह आप लोग देख सकते हैं जो इसके बाहर के जितने planet आपके हैं तो वह उन सबसे अलग matter में different है different किस category में होते हैं तो वह size के matter हो या फिर mass के matter पर हो या फिर जो composition है इन प्लानेट के अंदर में तो उन सभी की चीजों पर जो है इनके बीज में difference होती है यानि कि अगर अंदर के जितनी planet आपके जैसे Mars, Earth, Venus और Mercury हो गया तो यह सारे small planet होते हैं as comparison to जो कि इसके बाहर के जैसे आपका जिप्यूटर है Saturn है इसके बाद आपका यहाँ पर Uranus और Neptune है तो यह जो है इसके composition के matter पर या फिर जो mass के size के matter पर इन सभी का difference होती है और जो planet जो इसके अंदर में रहते हैं आपके तो इनको कौन-कौन से terrestrial planet आपके हो जाएंगे जैसे आपका Mercury हो गया, Venus हो गया, Earth हो गया और Mars हो गया जो कि अंदर में रहते हैं इसके और जो इसके outside में रहते हैं तो इनको जो भी इन प्लानेट भी बोली जाती है जो कि आपका है Jupiter, Saturn, Uranus और Neptune तो यह सारे important question आपके है जिनसे कि आप से यह पूछे जा सकते हैं आपके कि जैसे किनको जो भी इन प्लानेट बोलाता है और किनको terrestrial planet बोली जाती है तो यह fact जो है आप लोग याद रखना है इसको तो इस तरीके से दिखें यहाँ पर हमने पूरे एक set के question complete कर लिया है तो आपको कैसा लगा यह lecture आप लोग कमें अब आपका सीरी जो है यह continue करते रहेंगे जब तक कि आपका exam end नहीं हो जाता है